केली में 25 सितंबा सुंबार को डोल ग्यारस के परोपर दोफर में भगवान श्री किष्ण को डोले में बिठा कर नदी किनारे पूजन कर ग्राम में शुबहतर निकाली गई जहां भगवान श्री किष्ण जलवा पूजन कर ग्राम में शुबहतर निकाली गई घर पर महिलाओं ने ग्यारस का उरत रखकर पुजन रचन किया भादरप पर शुक्ल पक्ष की एकादस्टी को ढोल ग्यारस उस्सो मना जाता है मानेताओं के अनुसार इस दिन श्रीकिष्णे के जन्म के अठरा दिन बाद जल्वा पुजन किया गया था उनके संपूर्ण कपड़ों का प्रक्षालन किया था उसी के अनुसरन में ढोल ग्यारस का परो मनाया जाता है इसी कारण इसे जल जुलनी एकादसी भी कहते हैं इस दिन चिंद्रमा अपनी ग्यारक अलावा में ओधित होता है जिससे मन अत्ती चंचल होता है इसे वस्म करने के लिए इस पद्मा एकादसी वरत को रखा जाता है इस दिन भगवान विश्णूर सहयन करते हुए करवट बदलने कारण परिवरतनी एकादसी भी कहते हैं केली से रामदा साव की रिपोर्ट करता है कि दे रांठे जिसे स्पर्णा करते हैं काई गरो जो करिका हरो काई गरीन कोई यूगर में में गराई गरलन खेंव दो यूजए राम कि जड़ कि अप कि जड़े, कि झाम यू सुव्पटार धू। को झाम्लवार धूड़ार है त Woolunakbot Boi कि झाम झायँ है सुव्टार है कि जड़ है हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना भुलें